हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, जैसा कि आपको पता है, अभी आपकी सीरीज चल रही है इंग्लिश की और उसमें अभी हमारा टॉपिक चल रहा है SUBJECT VERB AGREEMENT का। इसके ऊपर हम अभी एक पार्ट डिस्कस कर चुके हैं और इस टॉपिक के ऊपर हमारे सेकंड पार्ट है। देखिए, SUBJECT VERB AGREEMENT में होता क्या है कि आपकी जो वर्ब है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली आनी चाहिए और आपको कंफ्यूज करने के लिए आपको एक से ज्यादा सब्जेक्ट दे दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपको चूज करना होता है आपकी जो वर्ब है वो कौन से सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली आएगी। कई बार सिंगुलर सब्जेक्ट भी होंगे, कई बार प्लूरल सब्जेक्ट भी होंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपने आज के फर्स्ट क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, neither my wife nor my brother in law were able to help me in my work, ठीक है। तो एक बार सेंटेंस को अगर आपने देख लिया है तो इसमें फाइंड आउट कीजिए कि एरर कौन से पार्ट में है, ए पार्ट में, बी पार्ट में, सी पार्ट में या डी पार्ट में। तो देखिए, इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको पिछली वीडियो में भी कराया था और उसमें मैंने आपको बताया था यहां पे दो सब्जेक्ट हैं, माय वाइफ और माय ब्रदर इन लॉ, ठीक है। यहां पर एक तो सब्जेक्ट ये है और दूसरा है माय ब्रदर इन लॉ। और यहां पे जो वर्ब यूज की गई है वो यूज की गई है वर, प्लूरल वर्ब यूज की गई है। तो यहां पे क्या वर्ब आनी चाहिए, neither my wife nor my brother in law. तो मैंने आपको बताया था कि जो भी, जो भी वर्ब के पास में सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंगली हम यूज करेंगे वर्ब का। तो माय ब्रदर इन लॉ जो कि आपका एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, ठीक है, तो उसके accordingly my brother in law के अकॉर्डिंगली क्या आना चाहिए, वॉज आना चाहिए, ठीक है। तो सही सेंटेंस होगा neither my wife nor my brother in law was able to help me in my work, ठीक है। और अधिकतर नॉर के बाद जो सब्जेक्ट दिया गया होता है उसी के अकॉर्डिंगली आपकी वर्ब आती है। सेम इसी तरह का जो सेंटेंस होता है ईदर और और नीदर नॉर, ठीक है। तो जो भी सब्जेक्ट हमारा वर्ब के पास में होगा उसके अकॉर्डिंगली हम यूज करेंगे। तो यहां पर आपका जो एरर पार्ट है वो है आपका बी पार्ट, वो यहां पे सही हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन बी यहां सही है। समझ में आया आपको? ईदर और नीदर नॉर के क्वेश्चन बहुत आते हैं, इनकी प्रैक्टिस आप कर लेना, ठीक है। चलिए बिना किसी देरी के चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, if my father approve I will go to Mumbai. If my father approve I will go to Mumbai. तो देखिए, इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं उनको हम कहते हैं कंडीशनल सेंटेंस, यानी कि जब एक चीज होगी तब उसी के बाद दूसरी चीज होगी। अगर मेरे फादर अप्रूव करते हैं तभी मैं मुंबई जाऊंगा, ठीक है। तो इफ से शुरू हो रहा है यह सेंटेंस, ठीक है। तो कहां पर एरर है, ए पार्ट में, बी पार्ट में, सी पार्ट में या डी पार्ट में, आपको बताना है। आप अपने आंसर अपने एक पेपर पे नोट करते रहें और लास्ट में आप अपना आउट ऑफ टेन जो स्कोर है मुझे जरूर बताना। तो देखिए डिस्कस करते हैं हम अपने सेंटेंस को। इफ माय फादर अप्रूव, ठीक है, माय फादर आपका एक सिंगुलर SUBJECT है, ठीक है, और उसके साथ में हमने वर्ब यूज की है अप्रूव, ठीक है। तो आपको पता है जब भी आपका प्रेजेंट इनडेफिनिट का सेंटेंस होता है, प्रेजेंट इनडेफिनिट का सेंटेंस होता है, उसके साथ में अगर आपका सिंगुलर SUBJECT है तो उसके साथ में हम एस और ई एस का यूज करते हैं, ठीक है। और इस तरह के जो कंडीशनल सेंटेंस होते हैं जो इफ से शुरू होते हैं, उसमें एक पार्ट तो आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा और दूसरा पार्ट जो है आपका फ्यूचर इंडेफिनिट का होगा, ठीक है। जैसे आप यहां पे देख सकते हैं माय फादर अप्रूव, ठीक है, तो यहां पे अप्रूव नहीं होगा, यहां पे होगा अप्रूव्स, ठीक है। My father approves I will go to Mumbai. अगर मेरे फादर अप्रूव करते हैं, क्योंकि फादर एक सिंगुलर SUBJECT है, ठीक है, तो यहां पे कौन से पार्ट में एरर है, यहां आपके बी पार्ट में एरर है, तो ऑप्शन बी यहां पे सही हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया आपको? चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट सेंटेंस पे। उससे पहले आप ये देख सकते हैं एक कंडीशनल सेंटेंस आपके लिए दिया है, इफ इट रेन्स, अगर बारिश होती है the picnic will be cancelled, ठीक है, पिकनिक को कैंसिल कर दिया जाएगा। ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है और ये आपका फ्यूचर इंडेफिनिट का, ठीक है। समझ में आ गया आपको? चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, children likes to eat chocolates rather than sweets, ठीक है, कौन से पार्ट में एरर है, जल्दी से अपना आंसर सेलेक्ट कर लीजिए और पेपर पे लिख लीजिए, ठीक है, ताकि आउट ऑफ टेन लास्ट में अपना स्कोर बता सकें आप। Children likes to eat chocolates rather than sweets, तो यहां पे जो एरर पार्ट है सेंटेंस को देखते हैं हम। चिल्ड्रन, चिल्ड्रन क्या है भाई? चिल्ड्रन अपने आप में प्लूरल है, प्लूरल SUBJECT है, ठीक है। सिंगुलर SUBJECT क्या होता है? सिर्फ चाइल्ड होता है। यहां पे हमने यूज किया चिल्ड्रन, तो चिल्ड्रन अपने आप में प्लूरल है और उसके साथ में हम वर्ब यूज कर रहे हैं और उसके साथ में हमने एस लगाया है, तो एस यहां पे नहीं आएगा, सिर्फ यहां पे होना चाहिए था children like to eat chocolates rather than sweets. समझ में आ गया? चिल्ड्रन यहां पे प्लूरल है। बच्चे अधिकतर गलती क्या करते हैं, यह सोचते हैं कि यहाँ पे एस और ई एस नहीं लगाए तो ये प्लूरल SUBJECT नहीं है। चिल्ड्रन अपने आप में प्लूरल है, जिसका मतलब होता है बच्चे, चाइल्ड मतलब होता है बच्चा, ठीक है। तो कौन सा पार्ट यहाँ पे एरर हो गया? यहाँ पे ए पार्ट में एरर है। समझ में आ गया? चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फोर्थ क्वेश्चन पे आ गए हम अपने। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन। मैंने आपको पिछले की वीडियो में भी कराया था। My sister in law with her children were present at the function. दोबारा सेंटेंस को पढ़ेंगे एक बार, my sister in law with her children were present at the function. तो कहां पर एरर है जल्दी से फाइंड आउट कर लीजिए। अब हम अपने सेंटेंस को डिस्कस करते हैं। My sister in law with her children were present at the function. तो मैंने आपको पिछली क्लास में एक रूल बताया था और रूल ये कहता है कि जब भी as well as, along with, together with, in addition to, इन सभी से अगर कोई दो SUBJECT आपस में जुड़ रहे हैं, जैसे कि यहां पे यूज किया गया है विद, ठीक है, अगर इसकी जगह पर होता as well as, along with, together with, in addition to, तो उससे पहले जो SUBJECT दिया है, इससे पहले कौन सा SUBJECT दिया है, माय सिस्टर इन लॉ, इसके अकॉर्डिंगली ही हम अपनी वर्ब को यूज करेंगे। तो देखिए माय सिस्टर इन लॉ आपका एक सिंगुलर SUBJECT है, ठीक है, सिंगल की यहां पे बात हो रही है, तो यहां पे वर्ब क्यों यूज होगा, यहां पे यूज होगा आपका was. My sister in law with her children was present at the function. इसको समझने के लिए आप ये चीज और देखिए, अगर मैं इसको यहां से हटा दूं, विद हर चिल्ड्रन को यहां से मैं हटा देता हूं, तो अब इस सेंटेंस को पढ़िए, my sister in law were present हो सकता है, नहीं, यहां पे होगा was. My sister in law was present at the function with her children. With her children को मैं लास्ट में लेके आ गया हूं, तो सेंटेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ा। तो with her children, in addition to, along with, इस तरह के अगर कोई आपको सेंटेंस में कोई वर्ड मिलते हैं तो SUBJECT जो है इनसे पहले जो दिया है वो हमें यूज करना है। जैसे आप देख सकते हैं he as well as you is guilty, you के साथ हमने इज यूज नहीं किया है, एज वेल एज से पहले है ही, ही के अकॉर्डिंगली आपका जो वर्ब है वो यूज होगी, he is guilty as well as you. ठीक है, समझ में आ गया। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, द डायरेक्टर अलोंग विद, मिल गया ना आपको, along with the staff members were present for the annual day celebration. इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं और बच्चे इसमें कंफ्यूजन में गलत आंसर ही देते हैं। अगर आपको पता है कि अलोंग विद, इन एडिशन, ये सब चीजें अगर आपको पता है तो आप करेक्ट आंसर ही लगाओगे। तो द डायरेक्टर के अकॉर्डिंगली आपकी वर्ब आनी चाहिए। ठीक है, द डायरेक्टर वॉज होगा क्योंकि डायरेक्टर सिंगल पर्सन है, तो यहां पे क्या यूज होगा, the director along with the staff members was present for the annual day celebration. तो कौन सा पार्ट यहां पे एरर है, यहां पे एरर है आपका बी पार्ट। समझ में आ गया। देखिए इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, समझ में आया आपको। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सिक्स्थ क्वेश्चन पे। सिक्स्थ क्वेश्चन से पहले आपके लिए एक जरूरी सूचना, जो भी बच्चे मेरे चैनल पे न्यू हैं आप मुझे सिंपली अपना नाम लिख के इस नंबर पे मैसेज कर देना, हम आपको अपने ब्रॉडकास्ट सिस्टम से जोड़ देंगे ताकि KVS की कोई भी इंफॉर्मेशन आती है आपको हम दे सकें। और प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि आपका स्कोर क्या है और आपको वीडियोस कैसी लगती हैं। ठीक है, चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन पे हम बात करते हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें ये आपके लिए न्यू चीज होगी, ध्यान से समझना इसको। Every man and woman are now aware of the terrible consequences of the habit of smoking. Every man and woman are now aware of the terrible consequences of the habit of smoking. ठीक है, प्रत्येक आदमी और औरत की हम यहां पे बात कर रहे हैं और यही हमारा यहां पे SUBJECT है। ठीक है, और इसके साथ हमने यूज किया है आर का।
ठीक है, तो सबसे पहले तो आपने मिस्टेक फाइंड आउट कर ली होगी कि मिस्टेक कहां पर है। अब मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। जब भी आपको सेंटेंस के स्टार्टिंग में सब्जेक्ट में एवरी मिलता है या ईच मिलता है, ठीक है, एवरी मिलता है या ईच मिलता है, तो हम हर किसी की बात करते हैं। एवरी मैन एंड वुमेन का मतलब है यहां पे हम प्रत्येक आदमी की और प्रत्येक औरत की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वहां पर वो जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर माना जाता है, ठीक है। Every man and women is होगा यहां पे, is now aware of the terrible consequences of the habit of smoking, ठीक है। तो यहां पे सब्जेक्ट अगर एवरी और ईच स्टार्टिंग में लगता है तो उसमें हम यूज करेंगे आपकी वर्ब जो होगी सिंगुलर ही होगी, ठीक है। तो इसका यहां पे यूज होगा। समझ में आया आपको? तो यहां पे जो एरर पार्ट है वो है आपका बी पार्ट, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? आप और कुछ सेंटेंस भी देख सकते हैं। Each pen and pencil is red, her pen और पेंसिल जो है वो रेड है, ठीक है। तो क्योंकि आपके स्टार्टिंग में लग गया ईच, तो इसीलिए हमने जो वर्ब यूज किया है वो सिंगुलर यूज की है, इज यूज होगा। Every boy and girl is laborious, ठीक है। तो जो बॉय और गर्ल की बात हो रही है, लेकिन स्टार्टिंग में हमने एवरी यूज कर लिया, तो इसी के अकॉर्डिंगली आपकी वर्ब भी रहेगी जो कि सिंगुलर रहेगी, ठीक है। ईच और एवरी का काम क्या है, ये सब्जेक्ट को सिंगुलर बना देते हैं। समझ में आ गया आपको? ध्यान रखना इस चीज का, इस तरह के क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे एग्जाम में। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवंथ क्वेश्चन पे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा question. The Arabian Nights have lots of interesting stories for young readers. दोबारा एक बार सेंटेंस को पढ़ेंगे। The Arabian Nights have lots of interesting stories for young readers. तो अब ध्यान दीजिए, यहां पे जो सब्जेक्ट है, आपको पढ़ के क्या लग रहा है, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? जाहिर सी बात है हम स्टोरीज की बात कर रहे हैं, यंग रीडर्स की बात कर रहे हैं। तो ये क्या हो सकती है? ये किसी बुक का नाम है, बुक के टाइटल का नाम है, ठीक है, जो किताब का नाम है, और उसका जो टाइटल है वो आपका प्लूरल है, उसमें जो है द अरेबियन नाइट्स, ठीक है। तो हमने यहां पे हैव यूज किया है, भाई हम एक ही बुक की तो बात कर रहे हैं यहां पे। The Arabian Nights have lots of interesting stories for young readers, तो यहां पे हैव यूज नहीं होगा, यहां पे हम यूज करेंगे हैज का। The Arabian Nights has lots of interesting stories for young readers, ठीक है। देखिए कई बार आपको इन्वर्टेड कॉमा नहीं मिलेगा, यहां पे मैंने आपके लिए इन्वर्टेड कॉमा दिया है, कई बार आपको इन्वर्टेड कॉमा नहीं मिलेगा। जैसे मैं कहूं Three Musketeers is a very interesting book, तो सब्जेक्ट जो है आपका प्लूरल है, लेकिन बुक का नाम है वो थ्री मस्कीटर्स, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंगली जो वर्ब है आपकी सिंगुलर ही रहेगी, क्योंकि हम एक बुक की बात कर रहे हैं। तो सेम चीज यहां पे भी है, ठीक है। तो ध्यान रखना है कि कहीं ये बुक की बात तो नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो जो यहाँ पे एरर पार्ट है वो कौन सा पार्ट हो गया, यहाँ आपका बी पार्ट है, ठीक है। चलते हैं आप अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन देखिए, a poet and philosopher have come to demonstrate a theory. A poet and philosopher, उनकी बात कर रहे हैं हम, तो बस आपको यहां पे ये ध्यान देना है क्या पोएट और फिलोसफर एक ही आदमी है या अलग-अलग है।
तो फिलोसफर से पहले कोई आर्टिकल यूज किया है? नहीं, कोई आर्टिकल नहीं है। तो यहाँ पे ये एक ही आदमी की बात कर रहे हैं, जो पोएट है वही फिलोसफर है, और उसके साथ में हमने यूज क्या किया है? हमने यूज किया है हैव का। नहीं, हमारा सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो उसके साथ यूज होगा has. A poet and philosopher has come to demonstrate a theory. तो कौन सा पार्ट एरर हो गया? बी पार्ट यहां पे एरर हो गया। समझ में आया आपको? चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन कहूंगा, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Thirty kilometres are a big distance. Thirty kilometres, अब देखिए क्या यहां पे ये जो सब्जेक्ट है ये सिंगुलर है या प्लूरल है? आप जल्दी से इसका आंसर सोच लीजिए कि सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है या प्लूरल है। तो आप कहेंगे बिल्कुल प्लूरल है, क्योंकि थर्टी किलोमीटर से, एक किलोमीटर नहीं है, थर्टी किलोमीटर है। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। आर अ बिग डिस्टेंस, एक बहुत बड़ी दूरी है। अब यहां तो प्लूरल कह रहे हैं और कह रहे हैं कि एक बहुत बड़ी दूरी है, अ बिग डिस्टेंस। अ का मतलब क्या होता है? एक होता है। तो देखिए इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं जिसमें हम थर्टी किलोमीटर्स को एक एज अ यूनिट कंसीडर कर रहे हैं, और इस तरह के सेंटेंस में अगर आपको ए मिलता है, ध्यान से समझिए, अगर इस तरह के सेंटेंस में आपको ए मिलता है, a big distance, a long distance, तो उसमें हम आर का यूज नहीं करेंगे, इसका यूज करेंगे। थोड़ी सी कंफ्यूजन हुई है, चलिए इस कंफ्यूजन को आपकी दूर करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स के साथ। देखिए मैंने कहा fifty rupees is a small amount, fifty rupees एक छोटा अमाउंट है, ठीक है। तो अ स्मॉल यहां पे इस अ स्मॉल अमाउंट यूज किया गया है, तो हम यहां पे यूज करेंगे इसका, क्योंकि फिफ्टी रुपीज को हम एक छोटी सी एक यूनिट कंसिडर कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा six year is a long period, तो यहां पर भी ए आया है। तो इस तरह की चीजों में हालांकि सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है, लेकिन तब भी हम यहां पे इज ही यूज करेंगे, ठीक है। अगर एक और देखिए, आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। अगर हम इसको एज अ यूनिट ना कंसिडर करें, जैसे मैंने यहां पे कहा fifty rupees are to be distributed among the children, क्या यहां पे ए यूज हुआ है? नहीं, यहां पे ए यूज नहीं हुआ है, तो यहां पे कुछ भी ऐसा नहीं यूज होगा, यहां पे आर ही रहेगा। तो यहां भी फिफ्टी रुपीज है, यहां भी फिफ्टी रुपीज है, सिर्फ सेंटेंस के मतलब की बात है कि उससे मीनिंग क्या निकालना चाह रहे हैं हम, ठीक है। तो fifty rupees is a small amount, fifty rupees are to be distributed among the children. आप सिंपली इसका याद रखिए, अगर आपको सेंटेंस में अगर ए मिलता है, a big distance, a long period, a small amount, ठीक है, इस तरह की चीजें। तो यहां पे कौन से पार्ट में एरर हो गई? आपके बी पार्ट में, क्योंकि यहां पे क्या आना चाहिए? इज आना चाहिए, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे, टेंथ क्वेश्चन पे। टेंथ क्वेश्चन देखिए, if you follows my instruction you will get a suitable reward for that.
अगर तुम मेरी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हो you will get a suitable reward, ठीक है, उसका जो भी आपको रिवॉर्ड है वो जरूर मिलेगा, अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा। तो कहां पे एरर है आपको बताना है, ए पार्ट में, बी पार्ट में, सी पार्ट में या डी पार्ट में। तो देखिए ध्यान दीजिए, मैंने अभी आपको बताया कंडीशनल सेंटेंस कि जब एक चीज होगी उसी के बाद दूसरी चीज होगी, इस तरह के सेंटेंस कंडीशनल सेंटेंस होते हैं। सिर्फ इसमें आपको याद रखना है आपकी जो वर्ब है वो सही यूज की गई है या नहीं। ये सेंटेंस होगा आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का, ठीक है। तो यू के साथ में क्या यूज किया इन्होंने, फॉलोज, तो एस नहीं आएगा यहां पे। यू के साथ में आप कभी भी एस और ई एस नहीं लगाते हैं वर्ब के साथ। If you follow my instructions you will get a suitable reward for that, ठीक है। दोबारा ध्यान दीजिए, यहां पे जो सब्जेक्ट है आपका वो है यू और इसके साथ में एस और ई एस नहीं लगेगा। तो करेक्ट सेंटेंस क्या है, if you follow my instruction you will get a suitable reward for that. तो कौन सा पार्ट यहां पे एरर है, ए पार्ट, ठीक है। समझ में आया आपको? तो गाइज ये थे आपके टोटल टेन क्वेश्चन। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो लाइक तो ज़रूर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए, मुझे भी थोड़ी मोटिवेशन मिलती है आपके लिए वीडियोस बनाने में, ठीक है। चलिए, thank you so much guys.